तो हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ बैंक का जो एटीएम कार्ड होता है तो एटीएम कार्ड के पीछे एक CVV number होता है। तो एटीएम कार्ड के पीछे ही क्यों होता है, सामने क्यों नहीं होता है, तो आज मैं इसी के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। और इससे पहले अनिल टेक के चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन घंटी को प्रेस करना, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि जो एटीएम कार्ड होता है, एटीएम कार्ड के पीछे एक CVV number होता है। तो ये पीछे ही क्यों होता है, सामने क्यों नहीं होता है? जैसे कि आप जानते हैं कि bank of Baroda, Dena bank, Axis bank, State bank के सभी का एटीएम कार्ड होता है, लेकिन सभी एटीएम कार्ड के पीछे एक CVV number होता है। तो सभी बैंकों का जो एटीएम कार्ड होता है पीछे ही क्यों दिया जाता है CVV number को? तो जो CVV number होता है एक ओटीपी की तरह काम करता है, जो एटीएम कार्ड के सिक्योरिटी लेवल को बढ़ाता है।
CVV.
जब हम एटीएम मशीन में एटीएम कार्ड को पकड़कर चले जाते हैं, तो जब हम एटीएम मशीन में जाते हैं तो हम एटीएम कार्ड का इस्तेमाल करते हैं। तो हम जब एटीएम कार्ड का इस्तेमाल करते हैं तो एटीएम कार्ड का सामने वाला हिस्सा ही दिखाई देता है, पीछे वाला जो हिस्सा होता है ये दिखाई नहीं देता है। तो इसलिए CVV number इसलिए पीछे लिखा होता है कि किसी को नंबर पता ना चले। तो CVV number code card के पिछले हिस्से के होने की वजह से लोग ठगी के शिकार होने से बच जाते हैं। इस नंबर का यूज ऑनलाइन ट्रांजैक्शन और नेट बैंकिंग का पासवर्ड चेंज करने के समय इस नंबर का यूज किया जाता है। इसके बिना दोनों काम नहीं होता है। अगर ये नंबर किसी को पता चल जाता है तो आप ठगी का शिकार हो सकते हो। इसलिए आपको इस नंबर को किसी के साथ शेयर नहीं करना है। इस कोड का सबसे बड़ी खासियत है कि ये जो कोड है ये किसी भी सिस्टम पर आसानी से सेव नहीं होता है। तो कई बार आपने देखा होगा कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के समय आप इस कार्ड का डिटेल्स डालते समय ये सेव हो जाता है और अगली बार पेमेंट करने के समय आपको कार्ड की पूरी डिटेल्स देनी नहीं पड़ती है और आपको सी वी नंबर इंटर करने से आपका पेमेंट हो जाता है। तो CVV number आपकी डेटा चोरी के वक्त आपकी मदद करता है, क्योंकि बैंकिंग रेगुलेशन के मुताबिक कोई भी मशीन CVV number को स्टोर नहीं करता है। तो आज मैं इसी के बारे में बताया हूं दोस्तों, और वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के पास शेयर करना। थैंक्स.